गाईस जैसे आज आज आपको इंडियान मैप में 28 राज्यव आर्ट किंद सासित पर्दिस दिखाई देते हैं आपको बता दो ये हमेशा से ऐसे नहीं है बिफोर इंडिपैंडेंस इंडिया पांसो पैंसर प्रिंस जी स्टेट्स में डिवाइड था इस दोरन इंडिया के पास तीन तरह के राज्य वह अ करते थे territories of British India, princely states and colonial territories of France and Portugal लेकिन गाइस जब इंडिया को independence मिली दें धीरे धीरे इंडियन states का formation हो ना सुरू हुआ बट गाइस states formation का अधार language सा लेकिन पंडित जवालाल नेरू ने इस demand को पूस किया linguistic basis में states formation की बड़ती demand को देख 1953 में state recognition commission बनाई गई इसके बाद 1956 में देश में कई सारे नए राज्य भी बने इस ज़ौरान इंडिया में 14 राज्य वच्छे केंदिसासित परदेश बन चुके थे languages के आधार पर आंधर प्रदेश इंडिया का सबसे पहला राज्य बना इसके बाद महरास्टा, गुज्रा, हर्यानव पंजा वग कई सारे भासा या धार पर नए राज्य बनाए गए फिलाल अब हिस्टे की बात नहीं करेंगे, आज हम सिर्फ इतना देखेंगे इंडिया के सब स्टेट्स की capital, official language, number of districts and information देखो तो गाईज आप कॉमेंट सक्सें में बताना के इंडिया के किस स्टेट से तालुक रखते हो और किस स्टेट से हमारा या वीडियो देख रहे हो तो चलिए गाईज शुरू करते हैं अपना वीडियो बिना किसी देरी के दोस्वों भारत में फिलाल 28 राज़ वा आर्ट केंदस हसित पर्देस हैं और सब राज़ में अपनी चुने हुई government होती है आपको बता दो हर एक राज़ का एक चीफ मिनिस्टर और एक गवर्नर होता है और राज़ में legislative, judicial and administrative level की तीन capital cities होती है लेकिन भारत के कुछ राज इसमें सबसे पहले अरोनाचल परदेश की बात करें तो इसकी स्ताफना 20 परवरी 1987 को ही 20 जनवरी 1902 को अरोनाचल परदेश को इंडिया की एक union treaty बनाया गया फिर इसको 1987 में fulfilled state में तबदिल कर दिया गया और इसकी capital रखी गई इटानगर सिटी ये नौथ इस्ट इंडिया क सबसे बड़ा रज्य है और अनोचल परदेश में टोटले 26 जिले मजूद है और राज्य की आधिकारिक भासा इंगलिश है नमबर टू आसाम 226 जैनवरी 1950 को इंडियान स्टेट असम का फोर्मेशन हुआ असम की capital दिस्पूर सिटी है जबकि यहाँ पर कुल मिला कर 31 जिले हैं और लाज्य स्केल पर बोली जाने वाली भासा असमी जेन बूरू है नमबर थरी मनिपूर की ओर चलें तो 1956 को मनिपूर को इंडिया के एक यूनियन टैर्टी बनाया गया दे 1972 में मनिपूर को इंडिया का एक complete state बना दिया गया इमफाल मनिपूर की capital लाज्य सिटी है और यहाँ पर कुल मिला कर 16 जिले हैं और official language में ही ती है इसको 1st of December 1963 को असम से हटा कर एक नया राज्य बनाया गया राज्य की राज्या नी रखी गई कोहिमा और सबसे बड़ा शहर दीमापूर है यहाँ पर देखने को मिलेंगे आपको 16 districts and most common language English and Nagamese है इसके बाद गाई सिक्किम की बात करें तो May of 16 1975 को Himalayan Kingdom of Sikkim इंडिया के 22nd स्टेट के तौब पर इंडिया में मर्ज किया गया जहांकि Capital City गैंग टोग को बनाया गया सिक्कि में totally 6 districts and सिक्कि में कई सारी languages बोली जाती है पर ओफिशियल नेपाली सिक्किमी इस लेप चायन इंगलिश है इसके बाद परसेंट इंडिया का 3rd smallest state यानि तिरकुरा को वो नेवेंबर 1956 में इंडिया के के यूनियन टैटी के ताव पर शामिल किया गया लेकिन 21st January 1972 में तिरकुरा को 8 districts वाला एक state बना दिया गया जहांकि Capital and Logicity रखे गई अगर तला और यहां पर Most Common Languages बेंगॉली, English and Koroborok है नाओ मिजोरम की बाग करें तो इसका मतलब होता है लैंड ओफ मिजोरम की साफना 20th February 1987 में एस अ इंडियन इस्टेट हुई, इससे पहले मिजोरमे की यूनियन टैटी हुआ करता था, मिजोरम 11 districts के साथ मिजोरम इंगलिज चैसी लेंगुजिस का होम है, और मिजोरम की Capital and Logicity आइजोल है, मिजाले नौथ इस्ट इंडिया का एक और इंपोर्टेंड स्टेट जो कि 21st January 1972 को इंडियन स्टेट के तौर पर सित्तों में आया, इससे पहले यह असम स्टेट का हिस्सा हुआ करता था, मिजाले में कुल मिला कर 12 जिले हैं, और आज यह की आधिकारिक भासा इंगलिश है, और सिलोंग यहां की राज़ानी वह सबसे बड़ा शहर है, तो गाइस यह थी नौथ इस्ट इंडियन स्टेट की कंप्लीट कहानिया, ब्रेस्ट ऑफ इंडियन स्टेट को कवर करते हैं, तो पंजाब की बात करें, तो यह नौथ इंडिया में लोकेटेड इ 23 डिस्टिक्स हैं, जबकि इसकी कैबडल सिटी चंडिगड़ है, और पंजाब यहां पर सबसे बड़ी स्केल में बोली जाने वाली लैंगवेज है, दोसों हरियाना जिसका फॉर्मिशन 1st of November 1966 को पंजाब से अलग हुकर हुआ, यह आज इंडिया के अच्छे गासे इसका फॉर्मिशन as a state 25 January 1971 को हुआ, इससे पहले पंजाब स्टेट्स एजनसी का पार्ट हुआ करता था, हिमाचल प्रदेश की विंटर कैपिटल धरमसा लैंड समर कैपिटल सिमला है, हिमाचल को टूटल इट्वल डिस्टिक्स में बाटा गया है, और यहां की ऑफिशल ल सेन को रखा गया है, और यहां पर आपको फुल मिला कर तेरा जिले देखने को मिलेंगे, और यहां की ऑफिशल लैंग्विज भी हिंदी है, इसके बाद अगर राजस्तान की ओर चले तो राजस्तान का मतलब होता है, राजाओं का इस्तान, यह राज यह भारत के उत्तर प साथी साथ वेस्टन कोस्ट अफ इंडिया में लोकेटेड इंडिया की मुस्ट डेवलिपिंग स्टेट यानि गुजरात स्टेट का फॉर्मेशन 1 अफ में 1960 को बॉम्बे स्टेट की ब्रेक अप से हुआ, गुजरात की राज़नी गांदी नगर है और सबसे बड़ा शहर ए वीडियो पुसंद आए तो लाइक करें साथी चनल को सुब्सक्राइब भी जुरू करें